गतिलेखन अभ्यास 31 अस्सिसब प्रत्मिनट महोदय जैसा मैंने आपके सामने कहा कि आणुसक्ति को बढ़ावा देना इसके बदले में बम बनाने की बात करना आज दुनिया के सामने एक नासमझी की बात है और वह नासमझी दुनिया सुईकार कर चुकी है आज हमसे यह बार-बार कहा जाता है कि इससे हमारे देश की सुरच्छा पर जो खत्रा है वह खत्रा कम हो जाएगा पहली बात तो मैं कहूंगा कि कांग्रेस पार्टी में यह साहस सायद पिछले एक महीने तक नहीं था आज यह साहस आ गया है मैं इसके लिए उनको बधाई देता हूं मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि हमारी सुरच्छा के उपर कोई खत्रा नहीं था और अगर खत्रा था तो पोकरण के बम से कम नहीं हो गया है वह खत्रा अपनी जगह पर थाए क्या आप जानते हैं कि अमरीका के पास दुनिया में सबसे अधिक अणुबम है अमरीका बारा वर्षों तक वियतनाम से लड़ता रहा दोनों खोजें आमने सामने खड़ी रही अमरीका के लोगों ने बम क्यों नहीं चला दिया उसके पास दुनिया में दूसरे नंबर का अणुबम है वह देश तूट गया बिखर गया उसके चार पाँच राज्यों में आज भी अणुबम है अणुबम से सुरच्छा नहीं बढ़ती अणुबम की भात करके सुरच्छा पर खत्रा बंद करके आपने देश के लोगों को मनोबल नहीं बढ़ाया है देश के लोगों के सामने आपने अपना बाहुबल पुजवाने के लिए एक काल्पनिक खत्रा पैदा किया है यह कोई अच्छी बात नहीं है राजनीत में यह भी कहा गया कि हमने इतिहास पर यह हस्ताक्षर कर दिये है इतिहास पर हस्ताक्षर करने के लिए भारत के इतिहास को विक्रित मत कीजिए यह खतरनाक खेल है क्योंकि इतिहास एक बड़ा क्रूर निर्णायक होता है इतिहास कोई दो दिन में नहीं लिखा जाता लोगों के प्रसस्ति गानों से इतिहास नहीं लिखा जाता मैं जानता हूँ मैं यह बात इसलिए कह रहा हूँ कि एक ओर दुनिया के लोगों ने अनुबं के सहारे सुरच्छा की कल्पना को असुईकार कर दिया है सायद आपको यह मालूम नहीं आप बहुत नोट बना कर ले आये थे आज दुनिया यह भी मानती है कि हिरोसिमा में बन गिराने की जरूरत नहीं थी उसके पहले जापान आत्मसमरपन करने को तयार था आज अमरीका के लोग भी यह कहते हैं कि वह बम नहीं गिरता तब भी लडाई का वही फल होता जो जापान में हुआ था